कहो हे बागेश्वर धाम प्रभु, हे बालाजी महाराज, हे सन्यासी बाबा, हे कलयुग के राजा, हमारी अर्जी सुनो, हम पर कृपा करो, आपकी जय हो, आपकी जय हो, आपकी जय हो। हे बागेश्वर बालाजी, हे सन्यासी बाबा, आजीवन पर्यंत आपके चरणों से, आपके धाम से, आपके दरबार से हम जुड़े रहेंगे, हम आते रहेंगे, वचन देते हैं, परंतु हमारी अर्जी सुनो, हम पर कृपा करो, आपकी जय हो, आपकी जय हो, आपकी जय हो। अब मन ही मन बागेश्वर बालाजी को प्रणाम कर लो, सन्यासी बाबा को प्रणाम कर लो, माता पिता के चरणों को प्रणाम कर लो। अब हमारे साथ बोलो, ओम बागेश्वराय नमः। ओम हम हनुमते नमः। ओम सन्यासी देवाय नमः। मनी मन बागेश्वर बालाजी और सन्यासी बाबा दादा गुरुजी को प्रणाम करें। पूज्यपाद बागेश्वर बालाजी का दिया हुआ यह ऐसा अचूक और अटूट उपाय है, जिन भक्तों के पर्चा नहीं बन पाते, मिलना नहीं हो पाता, बात नहीं हो पाती, अर्जी नहीं लग पाती, पूज्यपाद श्री सन्यासी बाबा ने हमें वचन देकर कहा था, जो भी सामूहिक अर्जी लगाएंगे, लहसुन प्याज मांस मंदरा बंद कर देंगे, महीने में एक बार या दो महीने में या तीन महीने में शनिवार अथवा मंगलवार की पेशी करना प्रारंभ कर देंगे तो बिना पर्चा बने ही अर्जी स्वीकार हो जाएगी और बागेश्वर बालाजी की कृपा हो जाएगी। रोग में, संकट में, व्याधि में, पीड़ा में आराम लगने लगेगा और बागेश्वर बालाजी की सेना पहुंच जाएगी। भले ही पर्चा ना बने, आपको अनुभव भी होगा। स्वप्न में तीन दिन तक आपको बंदर दिखाई देंगे तो आप समझना आपकी अर्जी स्वीकार हो गई है।